लोग हमेशा Khesari lal Yadav पर ही इल्जाम लगाते हैं, इसका हकीकत नहीं पता करते हैं कि आखिर सच्चाई क्या है, हकीकत क्या है। बस Khesari lal Yadav चोर है ऐसा ही कहना जानते हैं। तो उन लोग को अभी हकीकत। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं सभी मेरे दोस्त ठीक होंगे। तो मैं आपका दोस्त विशाल, स्वागत है हमारे चैनल Bhojpuriya Jahan में। आज के इस वीडियो में आप लोग को बताने वाले हैं कि कुछ लोग Khesari lal Yadav को गाना चोर कह रहे हैं, क्योंकि अभी आज जो Khesari lal Yadav का गाना रिलीज हुआ है, जस्ट वही नाम से आलम राज का भी गाना रिलीज हुआ है, इसीलिए लोग Khesari lal Yadav को चोर बोल रहे हैं। तो जो लोग ऐसा बोल रहे हैं, जो भी ऐसा कर रहे हैं, उनको ये वीडियो पूरा देखना चाहिए, क्योंकि इस वीडियो में हम सारा सबूत आप लोग के साथ दिखाने वाले हैं और सारा जानकारी आप लोग को बताने वाले हैं कि क्या सच में Khesari lal Yadav गाना चोरी किए हैं या आलम राज गाना चोरी किए हैं, आखिर पूरा हकीकत क्या है। पूरा सबूत के साथ आपको इस वीडियो में इस गाने का हकीकत बताया जाएगा। बस आप लोग से आग्रह है कि वीडियो को अंत तक जरूर देख लीजिएगा। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और जल्द से जल्द एक लाख तक चैनल को पहुंचाइए, ये आप लोग की जिम्मेवारी है। मेरे जितने भी नए दोस्त आ रहे हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर चैनल से जरूर जुड़ जाइए। शुरुआत करते हैं आज का वीडियो और आप लोग को बताते हैं कि क्या सच में Khesari lal Yadav ने गाना चोरी किया। आप लोग को बता दें कि आज के दिन ही दो गाने रिलीज होते हैं। एक Khesari lal Yadav का गाना रिलीज होता है जिसका नाम है आवा चाट के मर जा। आप लोग स्क्रीनशॉट में यहाँ देख सकते हैं, ये गाना Khesari lal Yadav का सुजय म्यूजिक वर्ल्ड से रिलीज होता है। और आप लोग को बता दें कि इस गाने के लेखक जो हैं पिंकू बाबा जी हैं और, और इस गाने के म्यूजिक डायरेक्टर आर्या शर्मा हैं। तो आप लोग इस गाने की जानकारी देख लिए। अब दूसरा देखिए, ये है आलम राज का गाना, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। इस गाने का भी सेम इस गाने से मिलता जुलता नाम है, इसका भी नाम है का आवा चाट के मर जा। लेकिन ये गाने को गाए हैं किसने, तो आलम राज ने गाए हैं और इस गाने को लिखे हैं बीरबल बिहारी और चंदन राज जी इस गाने को लिखे हैं, शंकर सिंह जी इसका म्यूजिक बनाए हैं। अब बात यहाँ पर यह फंस रहा है कि Khesari lal Yadav ने आलम राज के गाने को चुरा लिया है। ऐसा बहुत सारे विरोधियों का कहना है कि Khesari lal Yadav गाने चुरा लिए हैं। लोग हमेशा Khesari lal Yadav पर ही इल्जाम लगाते हैं, इसका हकीकत नहीं पता करते हैं कि आखिर सच्चाई क्या है, हकीकत क्या है। बस Khesari lal Yadav चोर है ऐसा ही कहना जानते हैं। तो उन लोग को अभी हकीकत मैं बताता हूं। पहले आप लोग सुनिए Khesari lal Yadav का गाने का पंच लाइन।
आव चाट के मर जा।
चाटिए के मर जा मर जा।
अभी आप लोग सुन लिए Khesari lal Yadav का गाने का पंच लाइन। अब आप लोग को सुनाते हैं आलम राज के गाने का पंच लाइन।
आजा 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 आव चाट के मर जा।
दोनों गाने का पंच लाइन आप लोग सुन सकते हैं और दोनों गाने का म्यूजिक भी आप लोग सुने। क्या इसमें कुछ भी मिलता जुलता आप लोग को लग रहा है? आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए मेरे दोस्त। जो लोग Khesari lal Yadav को चोर बोल रहे हैं उन गधों को जवाब देने के लिए मुझे इस वीडियो को बनाना पड़ रहा है। क्या आप लोग को कुछ भी सेम लग रहा है? क्या आलम राज का गाना चुराए हैं Khesari lal Yadav? इसमें सुने आप लोग को कुछ ऐसा लगा? नहीं लगा। मुझे मालूम है कि नहीं लगा होगा, क्योंकि Khesari lal Yadav के गाना और आलम राज के गाना में बहुत ही अंतर है।
दोनों का लय अलग है, धुन अलग है, म्यूजिक अलग है, सब चीज अलग है, बस नाम ही एक है, आवा चाट के मर जा। तो अब आप लोग को लग रहा होगा कि आखिर सब चीज अलग है तो नाम क्यों एक रखे, Khesari lal Yadav आखिर नाम आलम राज का चुरा लिए। लेकिन आप लोग की जानकारी के लिए बता दें कि ऐसा कुछ नहीं है मेरे भाई। ये जो आवा चाट के मर जा, ये जो डायलॉग है अभी इंस्टाग्राम पर बहुत ही ज्यादा ट्रेंड कर रहा है। जितने भी शॉर्ट वीडियो प्लेटफॉर्म है, इंस्टाग्राम, TIKI, डायलॉग अभी बहुत ज्यादा वायरल हो रहा है, आवा चाट के मर जा। आप लोग को विश्वास नहीं है तो आप लोग उस क्रिएटर का देखिए जो ये डायलॉग बनाया है, तो ये रहा उनका वीडियो।
आज त एकदम जहर लागतारू हो।
आव चाट के मर जा।
वीडियो में आप लोग देखें, इनका नाम कृष्णा कुमार है और यही फर्स्ट बार इस डायलॉग का बनाया है। और आप लोग को बता दें कि इंस्टाग्राम पे बहुत ही ज़्यादा ये डायलॉग वायरल हुआ है। सबूत के लिए आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि ये कृष्णा कुमार के म्यूजिक का उपयोग कर करके बहुत ही बड़े बड़े क्रिएटर कितने वीडियो बना चुके हैं। सबूत में आप लोग देख लीजिए, चार मिलियन, पाँच मिलियन, किसी का दो लाख, बहुत सारा वीडियो वायरल हो रहा है। तो इसी वायरल वीडियो के टॉपिक पर Khesari lal Yadav का ये गाना आया है, चाट के मरजा। इसमें इस डायलॉग का प्रयोग भी किया गया है। अगर आप लोग पूरा गाना को ध्यान से सुनते हैं तो उसमें आप लोग को ये डायलॉग भी सुनने के लिए मिलेगा। तो यही है पूरे गाने का हकीकत। यहाँ पर कोई चोर नहीं है, ना तो Khesari lal Yadav हैं और ना ही आलम राज जी हैं, क्योंकि आप लोग को बता दें कि ये एक वायरल टॉपिक है और वायरल टॉपिक पर किसी को भी कोई गाना गाने के लिए पूरा छूट है, क्योंकि सब लोग जानते हैं कि वायरल टॉपिक पर गाना गाने से हिट होता है। इसीलिए आलम राज भी गा दिए हैं और Khesari lal Yadav भी गा दिए हैं। इसमें चोरा चोरी का कोई इल्जाम किसी पर लगाना बिल्कुल गलत है। आप लोग जितने भी मेरे भाई है, जितने मेरे दोस्त हैं, ऐसा इल्जाम किसी पर मत लगाइए। आप लोग की जानकारी के लिए पूरा सबूत और पूरा वीडियो मैं दिखा चुका हूं। उम्मीद करता हूं कि आप लोग को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो बस छोटा सा काम कीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और जो लोग इस चीज से अनजान हैं उनके तक वीडियो को शेयर करके पहुंचा दीजिए। और अगर हमारी कही गई बात आप लोग को पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर चैनल से जरूर जुड़ जाइए, क्योंकि ऐसे ही वीडियो हम आपके लिए लाते रहते हैं। मिलते हैं फिर नए वीडियो, फिर एक नई जानकारी के साथ। तब तक ऐसे ही सपोर्ट और प्यार दुलार बनाए रखें अपने दोस्त के चैनल Bhojpuriya Jahan के साथ।